नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव के नतीजे खत्म होने के बाद नीतीश कुमार की सरकार बिहार में बन गई है और हाल ही में CHIRAG PASWAN, जो कि LOJPA के सुप्रीमो हैं, LOJPA के अध्यक्ष, उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया है। पटना में बुधवार को संसदीय बैठक के दौरान उन्होंने प्रदेश की सारी कमेटी और जिला कमेटी को भंग करने की बात कही, इसका ऐलान किया है। और इस वक्त हम खड़े हैं पटना के LOJPA दफ्तर में और यहाँ पर हम पार्टी के प्रवक्ता से पूछते हैं कि इस बारे में उनकी क्या राय है। CHIRAG PASWAN ने अभी हाल ही में ऐलान किया है कि तमाम कमेटी को अभी भंग किया जाएगा और फिर से नए सिरे से शुरुआत होगी, नए तौर पर शुरुआत होगी, उसको आप किस तौर पर देखते हैं?
विगत जो अभी विधानसभा चुनाव हुए हैं उसमें हमारे साथ 135 साथी और जुड़े हैं और हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय चिराग जी ने उन 135 लोगों का स्वागत किया है। हम उनको भी संगठन में उचित जवाबदेही और जिम्मेवारी देने जा रहे हैं और एक सशक्त मजबूत कमेटी का निर्माण हेतु ये कमेटी भंग की गई है। हम एक नए कलेवर में नए सिरे से शुरुआत करने जा रहे हैं।
लेकिन अगर बात करें तो 125, 135 उम्मीदवार माफ कीजिएगा उतारे गए थे और एक सीट जीत पाई LOJPA. कारण क्या है हार का? ये जो कारण है, आप किस तौर पर इस, ये बताना चाहेंगे कि क्या कमी रह गई?
देखिए, हमने हारा नहीं है, हमारी उपलब्धि है कि हम 2.2 वोट प्रतिशत मेरा था विगत विधानसभा में 2015 में, उसको हमने 6% तक लाने का काम किया है, जो हमारी उपलब्धि है। इस तरह हमारे हमें 25 लाख लगभग वोट मिले हैं। तो पार्टी का जनाधार कहीं ना कहीं पूरे प्रदेश में बढ़ी है और पार्टी मजबूत हुआ है। लोकतंत्र में अगर आंकड़ों को देखें तो आंकड़े अलग चीज़ हैं, लेकिन हमारा जनाधार जनादेश कहीं ना कहीं बढ़ा है, पार्टी पे विश्वास बढ़ा है। बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का जो विजन हमारा था उसे बिहार की जनता ने पूरी तरह स्वीकार किया है और हम पूरी जनता को आभार, पार्टी की ओर से आभार व्यक्त करते हैं।
जी धन्यवाद। तो पार्टी के प्रवक्ता ने कहा है कि ये जीत है LOJPA की। खैर, अब बात यह है कि ऐलान तो कर दिया गया CHIRAG PASWAN की तरफ से कि अब जितनी भी इकाई कमेटी है उसका उसको भंग करने की बात कही उन्होंने और फिर से एक शुरुआती तौर पर एक नए सिरे से शुरुआत होगी पार्टी के सारे कमेटी बैठक जो हुआ है इस दौरान, अब कमेटी की जो नई शुरुआत होगी। तो अब देखना ये कुछ होगा क्या कब होता है इसका, इसके कब घोषणा की जाती है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए Nation News को। धन्यवाद।